हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। 12th biology में बच्चों आपको 40 प्रश्न दे चुका हूं ऑलरेडी, जो कि आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। वो प्रश्न कहाँ मिलेंगे तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का एक अलग से प्लेलिस्ट बना दिया हूं, तो आप लोग अभी तक नहीं देखे हैं तो उन प्रश्नों को तैयार कर लें। और ये होमवर्क है बच्चों आप लोगों के लिए 40 प्रश्न का, और ये 40 प्रश्न आपको 4 दिन में तैयार करना है किसी भी दम पे। चलिए शुरू करते हैं। और भी अदर सब्जेक्ट के जो हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देते हैं, कुछ वीडियोस तो ऐसे आ रहे हैं बच्चों जैसे कि हम क्वेश्चन के साथ आंसर भी प्रोवाइड कर रहे हैं। तो प्लीज़ आप लोग यदि पहली बार चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। mpboard से या अदर स्टेट से बच्चों तो सारे प्रश्न फिजिक्स केमिस्ट्री biology आपके हेल्पफुल है। बाकी हिंदी इंग्लिश mpboard से अलग रहता है, इसलिए आप लोग अदर स्टेट से हैं तो फिजिक्स केमिस्ट्री और biology जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं वो आप तैयार करते चलें। चलिए बच्चों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न यहाँ पर देखिए आज का, आंकोजीन तथा साइलेंट जीन को परिभाषित कीजिए, जीन संकल्पना की विशेषताएं लिखिए, बायोपायरेसी को संक्षिप्त में टिप्पणी। अब देखिए क्वेश्चन किसी तरीके से घुमा सकता है, जरूरी नहीं रहता कि टिप्पणी ही पूछे। अब बायोपायरेसी क्या है दो नंबर में पूछ दिया, या कि उसी को घुमा दिया बायोपायरेसी पर संक्षिप्त टिप्पणी, या केवल आ गया बायोपायरेसी की टिप्पणी। तो क्वेश्चन बायोपायरेसी शब्द से बनेगा, जरूरी नहीं रहता कि हम इसी प्रकार से क्वेश्चन, उस टॉपिक से क्वेश्चन बनना है। कभी-कभी दो प्रश्नों को मिलाकर दे देता है और लोग एक प्रश्न करते हैं, बोले ये तो आना ही नहीं है। तो कभी-कभी दो प्रश्न तीन प्रश्न को एक साथ मिलाकर कंबाइन करके दे देता है, इसलिए इन चीजों को आपको समझना है। अनुवांशिक रूपांतरित जीव जीएमओ किससे कहते हैं, इसकी उपयोगिता क्या है, लघु बीजाणुधानी और गुरु बीजाणुधानी में अंतर। कभी-कभी भाई टिप्पणी, जैसे यहां पर लिखा लघु बीजाणुधानी क्या है, मतलब या गुरु बीजाणुधानी पर टिप्पणी। तो क्वेश्चन किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है। यदि अंतर पूछ दिया इसका मतलब तीन अंतर आपको लिखना है। यदि बच्चों इसका अंतर आपसे बन रहा है तो उसी को आप लोगों को क्या करना है, टिप्पणी में लिख देना है। वही चीज तो है, लाइन से यदि लिख दो, यदि पांच अंतर किसी चीज का बन रहा है उसको आप लाइन से लिख दो तो उसका टिप्पणी हो जाता है। समष्टि और समुदाय में तीन अंतर लिखिए। अनुलेखन किसे कहते हैं समझाइए, यह किस एंजाइम द्वारा उत्प्रेरित होता है। संयोजक कड़ी किसे कहते हैं उदाहरण से समझाना है। संयोजक कड़ी वेरी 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 इंपॉर्टेंट बच्चों, एक भी क्वेश्चन मिस मत करना। और आप लोगों के लिए इतना हेल्प किया जाता है कि पूरा क्वेश्चन ढूंढ करके लिखना, इसके बाद प्रोवाइड करना, आप लोगों के लिए निर-, लगातार निरंतर मतलब हम कर रहे हैं मेहनत। तो बस आप लोगों का एक ही काम है बच्चों, प्लीज लाइक करके शेयर कर दें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पुराने वीडियो जितने भी हैं आप तैयार करो, देखो वहां पे, ठीक है। यहां पर देखिए संयोजन कड़ी किसे कहते हैं उदाहरण सहित समझाइए। समजात व समवृत्ति अंगों में अंतर लिखिए। निषेचन क्या है इस पर टिप्पणी लिखना है। सुजनन की, सुजनन की को परिभाषित कीजिए। सुजनन की, ठीक है ना, याद रखिए सुजनन की को परिभाषित कीजिए। प्रतिजैविक क्या है टिप्पणी लिखिए। ऊर्जा प्रवाह क्या है, सीधा ऐसे भी क्वेश्चन आ जाता है, टिप्पणी में भी आ जाता है। भ्रूण कोश और भ्रूण पोष में क्या अंतर है।
तीन तीन अंतर मिनिमम आपको तैयार करना है। यदि चार नंबर में आ गया तो चार अंतर तैयार करना पड़ता है। तो वैसे बच्चों यदि आपसे तीन अंतर बन रहा है तो काफी है। बहुभ्रूणता को उदाहरण से समझाइए, बहुभ्रूणता को उदाहरण से समझाइए। लुप्त प्राय संकट पत्र प्रजाति किसे कहते हैं, इसके प्रजातियों का वर्णन करना है आपको। हाइड्रोसियर या जीरोसियर में क्या अंतर है, ठीक है। जब एक समान स्त्री का विवाह एक वर्णांध पुरुष के साथ होता है तो उनसे पैदा होने वाले संतान वर्णांधता की वंशागति को समझाइए। मतलब जब समान स्त्री का विवाह एक वर्णांध पुरुष से हो जाता है तो संतान किस प्रकार से होते हैं, इस पर टिप्पणी लिखना। इसका अपोजिट यदि किसी सामान्य पुरुष का विवाह हीमोफीलिया की वाहक स्त्री से हो जाए तो उससे प्राप्त संतान में हीमोफीलिया की वंशागति को आपको समझाना है कि मतलब एक जो पुरुष है वो सामान्य है और महिला जो है हीमोफीलिया से ग्रसित है। अब इनके बीच जो संतान होगा उसकी वंशागति कैसी होगी, इस पर आपको समझाना है। अगला प्रश्न बच्चों, गोल्डन राइस क्या है समझाइए। शुक्राणु जनन व अंडाणु जनन में शामिल हार्मोन्स के नाम, अभी हाफ ईयरली में हार्मोन्स के नाम पूछ दिया गया था। बीओडी को परिभाषित कीजिए। लैमार्कवाद तथा डार्विनवाद में अंतर लिखना है। बीजांड की संरचना को सचित्र समझाइए। एक प्रारूपिक पुष्प का नामांकित चित्र बनाइए। खाद्य श्रृंखला व खाद्य जाल में अंतर लिखिए। अनुहरण व छद्मावरण में अंतर लिखना है। अनुहरण व छद्मावरण में अंतर। आगे देखिए, जीन प्रारूप व लक्षण, लक्षण प्रारूप में अंतर, जीन प्रारूप व लक्षण प्रारूप में अंतर। समयुग्मजी व विषम युग्मजी में कोई तीन अंतर लिखना है। जैव उर्वरक किस प्रकार के मृदा की उर्वरता को बढ़ाते हैं? कृत्रिम गर्भाधान को समझाइए, कृत्रिम गर्भाधान को समझाइए। प्रभाविता और अप्रभाविता में कोई दो अंतर लिखना बच्चों, प्रभाविता और अप्रभाविता में कोई दो अंतर। जीनोटाइप और फिनोटाइप में कोई दो अंतर। देखिए अंतर तो काफी है और यहाँ पर अंतर अंतर ही देखने को मिल जाएंगे। स्वपरागण परपरागण में अंतर, परागण व निषेचन में अंतर लिखिए। कुछ प्रश्न रिपीट भी हो सकते हैं, जैसे जब हम 40 प्रश्न दिए थे कुछ प्रश्न यहाँ से भी मैच कर सकता है, तो आप लोग वो प्रश्न देखे होंगे बच्चों। तालाब परितंत्र में जीव भार के पिरामिड को समझाइए। वन पारितंत्र में जीव संख्या का पिरामिड कैसा होता है समझाना है। सहप्रभाविता और अपूर्ण प्रभाविता को समझाना है। टेस्ट क्रॉस तथा बैंक क्रॉस को समझाइए। इतने प्रश्न हैं, 40 प्रश्न हैं और उम्मीद करता हूं कि आप लोग इसे लिख लिए होंगे, नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लें। मैं स्क्रीनशॉट का समय दे रहा हूं, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें बच्चों और पूरे के पूरे क्वेश्चन को अच्छे तरीके से लिख लें।
और इनको आप तैयार करें। हो सकता है आपके पास नोट्स ना हो, बाकी आप लोग नोट्स यदि बनाए हैं बच्चों तो सब मिल जाएगा। बहुत सारे बच्चे तो दो दिन में मैसेज कर देते सर हमारा तैयार हो गया। इसका कारण ये है क्योंकि बच्चों जो अच्छे तरीके से पढ़ रहा है, स्टार्टिंग से ही पढ़ रहा है, उसको इधर उधर भटकने की जरूरत है ही नहीं। एक बार देखा प्रश्न और रिवीजन कर लिया, उससे तैयार हो जाता है। जो पूरा स्टार्टिंग से जैसे मई से पढ़ रहा है, और जो बच्चा भाई नहीं पढ़ा तो थोड़ा सा मेहनत तो पड़ेगा। तो आप लोग तैयार करते चलें, बाकी हम निरंतर आप लोगों के लिए हेल्प करते रहेंगे। बच्चों बस आपका एक प्यार सपोर्ट चाहिए, बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें और हो सके तो शेयर कर दें, बस इतना ही काफ़ी है। आपका जो दिया हुआ गुरु दक्षिणा एक लाइक he होता है, बाकी तो कुछ नहीं है, है ना। आप लोगों का प्यार सपोर्ट ही हमारा मोटिवेशन है और ऐसे वीडियो पाने के लिए प्लीज बने रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।